नमस्कार दोस्तो आज मैं आपके सामने बहुत ही नए तरह की मिठाई की रेसिपी लेके आई हूँ बहुत ही सौप्ट बनी है बढ़िया बनी है यह मुँ में गुल जाने वाली मिठाई है इसे मैंने सिर्फ तीन चीजों से बनाया है और आप इस मिठाई को इस्टोर भी कर स सब्सक्राइब कर सकते हैं जितनी एक खुबसूरत देखने में लग रही है खाने में उतनी ही टेष्टी बनी है रेसिपी प Ariya को लाइक कर सकते हैं चैनल पर नाए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं तो चलिए इन तीन चीजों से बनी मिठाई को हम बनाना शुरू करते हैं और देखते हैं किन-किन सामन की हमें जरूत पड़ेगी इस मिठाई को बनाने के लिए अब मैंने यहां पे आदे कप चावल लिया है और तीन चम्मस उर्द की डाल ली है जिसे मैंने रात को पानी में भिगो दिया था और ये अच्छे से फूल गई है इसे भिगोने के लिए आपको 5-6 घंटे लग जाते हैं अगर आप दिन में भी इसे बनाना चाहते हैं तो 5-6 गंटे पहले दाल चावल को आपको पानी में भिगोना होगा और ये दाल भी देखें अच्छे से फूल गई है इस तरह से हम तोड़ रहे हैं तो ये टूट रही है आप कोई भी चावल का इस्तिमाल कर सकते हैं अगर आपके पास मोटा वाला इडली चावल है तो वह भी इ पानी डालेंगे बहुत ज्यादा पानी हमें नहीं डालना है बहुत ही कम हमें इसमें पानी डालना है इसका हमें थिक बैटट बनाके तयार करना है तो चलिए हम इसे महीन पीच लेते हैं और हमने इसे महीन पीच लिया है और बहुत ही चिकना पेश्ट बनाके तयार किया है देखने में बहुत ही चिकना बढ़िया दिख रहा है इस तरह से हलका हो गया है इसी तरह का पेश्ट हमें बनाकर तयार करना है मिठाई के लिए तो इसे हम निकालेंगे एक बरतन में इसे निकालने के बाद हम इसको साइड रख देंगे और इसके लिए चासनी बनाएंगे अब मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है चासनी बनाने के लिए कोई भी वरतन का इस्तिमाल कर सकते हैं आप और एक कप हमने यहाँ पे चीनी ले ली है और जितनी हमने चीनी ली थी उतना ही हमने इसमें पानी डाला है आज को हम मीडियम ही रखेंगे और चासनी को बना लेंगे और इसी तरह हम लगातार इसे चलाते रहेंगे ताकि चासनी हमारी अच्छे से बन जाए और चीनी भी घुल जाए तो इसमें अब हम दोठो इलाइची डाल देंगे आप इसमें इलाइची का पौडर भी डाल सकते हैं तो मैंने इस तरह से इलाइची को खोल कर इसमें डाल दिया है और दो से तीर मिनट के लिए हम इसे और पकाएंगे यह हलकी सी गाड़ी देखने लगे या फिर कहें यह चिपचिपी चासनी बन जाए इसका हमें तार नहीं बनाना है इसकी हमें चिपचिपी चासनी बनानी है तो इस तरह से उंगलियों पर हम चेक भी कर सकते हैं अगर हम तार बना देंगे तो यह जम जाएगी तो हमें इसका ज़्यादा तार नहीं बनाना बस चिपचिपी चासनी चाहिए हमें यह देखने में भी कलर चेंज हो जाता है चासनी का इस तरह से दिखने लगती है तो चासनी को अब हम इतना ही पकाएंगे गैस को हम बंद कर देंगे और इसे साइड रखेंगे और जो बैटर हमारा रखा है वो भी अच्छे से फूल गया है तो हमने यहाँ पे औरेंज फूर लिया है एक पिंच और इसे डाल दिया है और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है आप कोई भी कलर का इस्तिमाल कर सकते हैं लाल हरा औरेंग जो भी कलर आपको पसंदो या फिर आप इसे स्किल भी कर सकते हैं बिना कलर के भी सीज़ते हैं आहँ कि इसली है बंडा से उत्तवाच भी बिना कलर के इसली मैंने प़ेंग सोब्गWhat बशन से इस अनना जाती है इसली चोना ना लिया है इसे ज्यादा देर फिर इस तरह से छोड़ेंगे नहीं बस इसे मिलाने के बाद हम मिठाई बनाना सुरू कर देंगे और देखें कितना हलका ये बैटर दिख रहा है जितना हलका दिखेगा मिठाई उतनी ही बड़िया बनेगी अब तेल हमारा यहां पर गरम हो गया है तो आप इसे बना सकते हैं या फिर चम्मत से जैसे आपको सुब्दा हो उससाब से आप इस मिठाई को बना सकते हो और थोड़ी दिर बाद देखना यह फूल जाएंगी अपने आप ही पलटने लगेंगी आज को धीमा करके ही हमें इस मिठाई को डालेंगे ज्यादा टैम नही हो रही है आप इस मिठाई को थोड़ा सा छोटी बना सकते हैं थोड़ा सा बड़ी बना सकते हैं जैसी आपको पसंदो बैसी बना सकते हैं पर मैंने इसको इस तरह से मीडियम साइज का दिया है अब हम इसे इसी तरह से मीडियम आज में तल लेंगे एक अच्छा सा कलर आने तक और देखें अब कलर इसका चेंज हो गया है तो अब हम इसे हलके हाथों से इस तरह से पलट देंगे वैसे तो यह अपने आप ही हलकी से पलट जाती है पर तो अगर कोई दिखका तो तो इसे छोटी चमच की साहिता से आप पलट सकते हैं और देखें सिक्करी कलर इसका चैंज हो गया है बहुत बढ़ी हा दिख रही है जैसे इमर्ती का कलर होता है ठीक उसी तरह का कलर आया है अब हम इसे निकाल लेते हैं और जैसे ही हम इसे निकालेंगे यह हलकी गरम चासने में हम इसे डाल देंगे तुरन ताकि यह मिठाई अच्छे से फूल जाए बहुत ज़्यादा समय नहीं लगे इसे फूलने में के बागी की मिठाई भी हमें इसी तरह से बना कर तैयार करनी है तो इस तरह से हम हास से छोटी- relacion be फूल कर बडि हो जाएगी और सारी मिठाई को हम इसी तरह डाल लेंगे और बागी की मिठाई भी हम इसी तरह बना कर गरम गरम चासनी में डाल देंगे ए जुदके टाले जाएगी बहुत ज़्यादा समय नहीं लगाएगा इस मिठाई को बनने में अच्छी से मिलाना है महां टाकि चासनी में सारी मिठाई हमारी अच्छी से डूप जाएगी अब हम इसे ऐसे ही छोड़ देते हैं 5-7 मिनट के लिए और फिर हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे तो 25-30 मिनट मैंने से छोड़ा था ताकि अच्छे से फूल जाए देखे कितनी सॉप्ट हो गई है एकदम सॉप्ट बनी है मुँ में जाके घुलने वाली मिठाई है और देखें इसके चासने भी कितनी बढ़िया निकल के तयार हो रही है आप देख रहे हैं कितनी बढ़िया और मिलते हैं नई नई रेसिपी के साथ तब तक का आप इंतजार करिएगा